नमस्कार दोस्तों, सभी दर्शकों का हमारे YouTube चैनल में स्वागत है। दोस्तों आज की इस वीडियो में हम सब सीखेंगे मल्टीमीटर अगर आपके पास नहीं है तो सीरीज लैंप से कंडेंसर को कैसे चेक कर पाएंगे, हमारे फैन में लगने वाले कंडेंसर को कैसे चेक की जाती है। चलिए आज की इस वीडियो में हम जानते हैं। तो यहाँ बहुत सारे हमारे पास कंडेंसर ख़राब पड़ी हुई है, इनमें से बहुत सारे वीक है, बहुत सारे सही है और बहुत सारे शॉर्टिंग है। तो चलिए हम सभी को एक एक करके चेक करके आपको दिखाते हैं। तो देख देख सकते हैं ये 2.25 UFD का ये capacitor है और इसे हम चेक करेंगे। तो देख सकते हैं इसमें सीरीज बल्ब पर हम जैसे ही कनेक्शन करते हैं बल्ब हमारी नहीं जल रही है, यानी कि और यहाँ शॉर्टिंग भी करंट नहीं दे रही है, यानी कि एकदम बिल्कुल 100% ये कंडेंसर हमारी ख़राब है। अब चलिए कोई और दूसरा कंडेंसर ले लेते हैं। देख सकते हैं ये भी 250 का है और यहाँ हम जैसे सीरीज पर हम कनेक्शन करते हैं तो यहाँ भी हमें कोई करंट देखने को नहीं मिल रहा है, ठीक है, यानी कि ये भी पूरी तरह से शॉर्टिंग है, ठीक है। जो भी capacitor अगर सीरीज बल्ब जलती है, थोड़ी सी भी जलती है तो समझ जाइए उसमें थोड़ी सी जान बची हुई है। जितनी ग्लो होगी बल्ब आपकी उतनी अच्छी कंडेंसर आपकी है, ठीक है। तो यहाँ देख सकते हैं 315 का capacitor हम जैसे ही लगाएं दोस्तों ये हमारी फिलामेंट जल रही है, यानी कि ये capacitor को हम जैसे टच करेंगे यहाँ हमको चिंगारी देखने को मिलेगा। देख सकते हैं ये चिंगारी हमारी आ रही है, ठीक है। देख सकते हैं ये हमारी बल्ब जल रही है और जैसे मार रहे हैं इसको करंट दोस्तों तो हमारी झट से आवाज़ आ रही है, यानी कि ये capacitor हमारी बिल्कुल सही है। अब चलिए और एक 315 का कंडेंसर हम ले लेते हैं, ठीक है। और यहाँ जिस तरह से हम दिखा रहे हैं इस तरह से सेम आपको देखना है। देख सकते हैं ये बल्ब हमारी थोड़ी सी ज़्यादा ग्लो हो रही है, यानी कि इसमें पूरी तरह से capacitor हमारी पूरी अच्छी है, ये ख़राब नहीं हुआ है, ठीक है। और एक देख सकते हैं दोस्तों 315 का और capacitor एक है ना 250 का है। चलिए इसे हम चेक करते हैं, ठीक है। तो यहाँ capacitor को हम जैसे ही चेक करेंगे हमारी अगर बल्ब जलने लगेगी तो समझ जाना चाहिए कि ये हमारी capacitor बिल्कुल ठीक है। तो यहाँ भी शॉर्टिंग हमें देखने को मिल रहा है। अब ये सूर्या कंपनी की है, देख सकते हैं 315 का है और यहाँ भी हम चेक करेंगे इसको, ठीक है। तो अगर बल्ब हमारी थोड़ी सी जल रही है तो समझ जाना चाहिए कि इसमें थोड़ी सी जान बची हुई, ठीक है। देख सकते हैं ये हमारी हल्की सी ग्लो हो रही है, ये बल्ब फिलामेंट जो है दोस्तों एकदम सूता जैसा दिख रहा है, यानी कि इसमें थोड़ी सी जान बची हुई। तो इस तरह से जितने भी capacitor आपके घर में पड़े हुए, ख़राब रहे या अच्छा रहे दोस्तों, इस तरह से पता कर सकते हैं। तो देख सकते हैं एक एक करके हम इस तरह से चेक करके आपको दिखा रहे हैं। सेम इसी प्रकार से आप भी अपने घर पर capacitor को चेक कर सकते हैं। और capacitor को चेक करने के बाद दोनों प्रॉप को सटा करके इसकी करंट को जो है दोस्तों जीरो कर लेना है, नहीं तो दोस्तों इसमें हाथों से टच जैसे ही होगा इसमें करंट लग सकती है, ठीक है। तो ये बात आप ध्यानपूर्वक अच्छी तरह से समझ जाइए। करंट जो है दोस्तों आपको जीरो कर देना, दोनों प्रॉप को शॉर्ट करके जीरो कर देना। तो यहाँ हमें कंडेंसर दो देखने को मिला है अच्छा, जो कि बिल्कुल सही है। फिर से दोबारा आपको हम दिखा रहे हैं, देख सकते हैं ये फिलामेंट हमारी बहुत अच्छी तरह से जल रही है, यानी कि ये capacitor हमारे बिल्कुल सही है।
और ये एक तीन पंद्रह का जो capacitor है दोस्तों, इसमें देख सकते हैं थोड़ा सा ये कम जल रहा है, जल रहा है और इसमें शॉर्ट भी दे रहे हैं तो शॉर्ट हल्की दे रही है और इसमें पूरा तेज़ी से आ रही है, ठीक है। इस तरह से capacitor को चेक की जाती है दोस्तों। आई होप अगर आप सभी को वीडियो अच्छी लगी हो तो चैनल को सब्सक्राइब करते हुए, वीडियो को लाइक करते हुए नोटिफिकेशन घंटी ऑल पर सेट कर दीजिएगा। तो मिलते हैं नेक्स्ट ऐसे ही टॉपिक लेकर, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम। Thank you for watching video.